Friends, good morning. Stations and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए मैलानी बहराइच रूट पर ट्रैक मेंटेनेंस का अपडेट लेकर आए हैं। पलिया रेलवे स्टेशन के पास से पिछले महीने जो भारी बारिश हुई थी अक्टूबर के महीने में, जिसकी वजह से जगह जगह ट्रैक का कटान हो गया था, तो यहाँ पर भी कुछ ज़्यादा ही ट्रैक का कटान हो गया था और काफ़ी समय यहाँ पर लगा जा रहा है ट्रैक को बनाने में और अभी तक ट्रैक बन नहीं पाया है। कुछ हिस्सा अभी भी हवा में झूल रहा है, आप देख सकते हैं, यहाँ से नज़र डालिए। काफ़ी कुछ जो हिस्सा है उसको पाटा भी जा चुका है और पिछले एक डेढ़ महीने से यहाँ पर जो काम चल रहा है वो पूरा नहीं हो पाया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यानी कि जहाँ पर ये ट्रैक कटा हुआ है, नीचे की मिट्टी कटी हुई है, ट्रैक हवा में झूल रहा है, तो दोनों दिशाओं में मजदूर लगे हुए हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं जेसीबी मशीन भी लगी हुई है। ज़्यादातर जो हिस्सा है यहाँ पर वो बलुआ हिस्सा है, मतलब कि बालू बहुत ज़्यादा है, दलदल भी बहुत ज़्यादा है। हम आप लोगों को दिखाएंगे कि जेसीबी मशीन जब यहाँ पर काम कर रही थी तो वो एक तरह से धंस गई, उसको बाहर निकालना आसान नहीं था और वो जेसीबी मशीन अभी तक वहीं की वहीं फंसी हुई है। तो कितना समय लग जाएगा इसको ट्रैक को बनाने में, अभी कोई जानकारी नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर ढेर सारी बालू ही बालू आप लोगों को नज़र आ रही होगी। ये देखिए, तो जेसीबी मशीन दबती ही चली जा रही है, धंस गई है। इसे किस तरह से बाहर निकाला जाएगा अभी कोई जानकारी नहीं है। संभवतः है कि क्रेन की मदद से ही इसको बाहर निकाला जा सकता है और देखना होगा कि यहाँ पर छोटी लाइन की जो क्रेन होती है मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन पर खड़ी हुई है, वो यहाँ पर आएगी और इस जेसीबी मशीन को निकालेगी या नहीं निकालेगी, या कोई और रास्ता इसके लिए ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि कोई रोड का रास्ता यहाँ पर नहीं है आस पड़ोस में जिसके द्वारा इस मशीन को निकाला जाए। खैर, इस मशीन के धंसने से किसी के कोई हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन आप ये मान के चल सकते हैं कि अभी इस ट्रैक मेंटेनेंस को काम में कम से कम एक महीना ज़रूर लग जाएगा, यानी कि ट्रेन शुरू होने में। नए साल से उम्मीद आप लोग कर सकते हैं। पहले अगर शुरू हो जाता है ये ट्रैक, यानी कि ट्रेनों का संचालन मैलानी से बहराइच के बीच में शुरू हो जाता है, तो कोई चमत्कार से कम नहीं होगा। फिर भी आप लोग जनवरी मान के चल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए लोहे की जो जाली है तो नाव की सहायता से इसको सेट किया जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं, हमने आप लोगों को पिछले बार जो अपडेट दिया था वो नाव की सहायता से भी दिया था और दिखाया था कि किस तरह से ये ट्रैक के नीचे हम लोग पहुँच गए थे कि हवा में ये लटका हुआ है। तो बहुत ढेर सारे पत्थर भी इसमें डाले गए हैं, चूँकि गहराई बहुत ज़्यादा है। और अब यहाँ पर ये जो मिट्टी काटने का काम किया जा रहा है जेसीबी मशीन की सहायता से, तो कुछ इस तरह से किया जा रहा है कि ट्रैक के किनारे एक बड़ा सा यहाँ पर बंधा टाइप का बनाया जा रहा है, जिससे कि भविष्य में कभी अगर बाढ़ आ जाए तो ट्रैक का कटान ना करे। यहाँ पर भी देख सकते हैं, देखिए बड़े-बड़े पत्थर लाए जा रहे हैं। बाढ़ के पानी की वजह से जो ट्रैक का कटान हुआ है, जो मिट्टी बह गई है, उससे गहराई बहुत ज़्यादा हो गई है और जिसकी वजह से यहाँ पर काम करने में समस्या आ रही है, पाटने में भी बहुत समस्या आ रही है। लगातार पत्थर डाले जा रहे हैं पानी में, जिससे कि जो गहराई है वो भर जाए। अब यहाँ पर लोहे का ये देखिए जाल भी तैयार किया जा रहा है। तो दूर वहाँ जहाँ पर लोग खड़े हुए हैं, जूम करके हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो जिस तरह से लोहे का जाल तैयार किया गया है, पत्थर फंसाए गए हैं, ठीक उसी तरह से इधर भी पत्थर फंसाए जाएंगे लोहे के जाल में। मैलानी से बहराइच के बीच में मात्र एक जोड़ी अनारक्षित एक्सप्रेस ट्रेन चल रही थी। इसके बाद उसी अनारक्षित एक्सप्रेस ट्रेन में जो मैलानी से सुबह साढ़े आठ बजे चलती है, तो उसमें दो विस्टाडोम कोचेज भी लगाए जाने थे, जिससे कि पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके। हेरिटेज ट्रेन के रूप में उस दो कोचेस को लगाया जाना था, जिसका किराया दो सौ पैंसठ रुपये रखा गया था। और ये दोनों कोचेज ही बिछिया रेलवे स्टेशन तक भेजे जाने थे। वापसी में ये दूसरी ट्रेन में लगकर वापस मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाते। पर्यटन को इस वजह से भी बढ़ावा दिया जा रहा था क्योंकि दुधवा नेशनल पार्क पड़ता है, जिसमें बहुत अच्छे अच्छे जंगली जीव जंतु हैं, जैसे कि बाघ है, हाथी है, हिरन है। तो पर्यटकों को एक प्राकृतिक सुंदर नज़ारा देखने को मिले विस्टाडोम कोचेस के द्वारा। लेकिन खैर ये योजना भी अभी भी ठंडी पड़ी हुई है, क्योंकि ट्रेन का संचालन नहीं हो पा रहा है इस ट्रैक के कटान की वजह से। खैर जैसे जैसे हमको अपडेट मिलती जाएगी हम आप लोगों को जानकारी देते रहेंगे। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद।